Sony TV का चर्चित शो kaun banega crorepati लगातार सुर्खियों में है और इस बार तो ये अपने कॉन्टेस्टेंट को लेकर चर्चा में है। इस बार KBC में कमाल के प्रतियोगी आ रहे हैं और दर्शकों का बहुत मनोरंजन कर रहे हैं, या यूं कहें कि इन प्रतियोगियों ने दर्शकों को बांधे रखा है। इस बार ऐसे ही एक खिलाड़ी KBC में हॉट सीट पर बैठी है और इस कंटेस्टेंट ने जो किया उसने सभी को चौंका दिया। shivani dhingra नाम की कंटेस्टेंट ने शो के दौरान अपने पति की शिकायतों की पूरी लिस्ट अमिताभ बच्चन को सौंप दी। दिल्ली में रहने वाली shivani dhingra ने बताया कि उन्होंने अपनी बेटी के लिए अपनी नौकरी छोड़ दी। अब वो अपना पूरा समय बेटी की देखभाल में बिताती हैं। शो के दौरान शिवानी ने अमिताभ से एक ऐसी रिक्वेस्ट की जिसे सुनकर सब हैरान रह गए। shivani dhingra ने अमिताभ बच्चन के सामने हॉट सीट पर बैठते ही सबसे पहले अपने पति की शिकायतों की सूची दे दी। शिवानी ने कहा कि मैंने आपको देखा है, आप कई लोगों की समस्याओं को सुलझाते हैं, मुझे उम्मीद है कि आप मेरी शिकायतों को भी दूर करेंगे। अमिताभ ने जब लिस्ट खोलकर देखी तो उसने शिवानी अपने पति की शिकायतें लिख कर लाई थी। इस पर अमिताभ ने कहा कि मुझे पता नहीं था कि मैं शो होस्ट करते करते एक मैरिज काउंसलर भी बन जाऊंगा। शिवानी की शिकायत है कि उनके पति बैंक कर्मचारी है जो सुबह जाते हैं और उसके बाद शाम को आते हैं। जब कभी वो घर में होते हैं तो अपने फ़ोन में व्हाट्सएप और Facebook चलाते रहते हैं। वो कभी कैंडल लाइट डिनर नहीं गई। उनके पति को उनके लिए टाइम नहीं होता। वो सुबह से शाम अपने काम में लगे होते हैं और उन्हें वक्त नहीं देते। शिवानी ने अपनी सारी शिकायतों को सुलझाने के लिए अमिताभ से रिक्वेस्ट भी की है। वहीं दूसरी ओर हॉट सीट पर एक और कॉन्टेस्टेंट बैठे जिन्होंने अमिताभ बच्चन को थोड़ा सा नाराज कर दिया। kaun banega crorepati सीजन में इस हफ्ते के पहले दिन महाराष्ट्र के डोंबिवली से आए मुस्तफा परदावाला हॉट सीट पर बैठने में कामयाब रहे। मुस्तफा एक बिजनेसमैन है। मुस्तफा ने पहले ही सवाल पर लाइफलाइन का इस्तेमाल किया और इस वजह से अमिताभ उनसे नाराज हो गए। मुस्तफा से ये सवाल पूछा गया था कि अजय देवगन की पहली फिल्म का नाम फूल और डैश को पूरा कीजिए। इस सवाल का जवाब था कांटे। इस आसान से सवाल का जवाब नहीं दे पाने पर मुस्तफा ने बताया कि वो फिल्में नहीं देखते हैं इसलिए पता नहीं है, जिस पर अमिताभ बच्चन ने नाराजगी जाहिर करते हुए कहा कि ये सही बात नहीं है, इससे ही हमारी रोजी रोटी चलती है। उन्होंने मुस्तफा को फिल्में देखने की सलाह दी। मुस्तफा से अगला सवाल पूछा गया कि इनमें से किस वाक्यांश का प्रयोग बहुत समय की बात को दर्शाने के लिए किया जाता है। इसका उन्होंने सही जवाब दिया जो था कि बाबा आदम का जमाना। अगला सवाल मुस्तफा से पूछा गया कि इनमें से क्या टू व्हीलर वाहन निर्माता बजाज के द्वारा इस्तेमाल किया जाता है। इसका भी उन्होंने सही उत्तर दिया, हमारा बजाज।
चौथे सवाल पर जाकर मुस्तफ़ा फिर से अटक गए और उनको 50-50 लाइफलाइन की मदद लेनी पड़ी। इस सवाल का जवाब नहीं देने पर अमिताभ ने उनसे ये भी कह दिया कि जब आप बिजनेस करते हैं तो उसका हिसाब कैसे रखते हैं। इस पर मुस्तफ़ा ने कहा कि वो हिसाब के लिए कैलकुलेटर का मदद लेते हैं। ये सवाल था कि इनमें से किसका मान बाकी से अलग है और उसका सही जवाब था 120 का 40%, लेकिन मुस्तफ़ा इस सवाल का जवाब नहीं दे पाए और इसके लिए उन्होंने 50-50 लाइफलाइन का उपयोग किया। मुस्तफ़ा से अगला सवाल किया गया कि 2019 में भारत और सऊदी अरब सरकारों के बीच बातचीत कर किस धार्मिक स्थल का कोटा बढ़ाकर 2 लाख कर दिया गया था। इसका मुस्तफ़ा ने सही जवाब दिया जो कि था मक्का। उनसे एक और सवाल किया गया कि द्रोणाचार्य पुरस्कार प्राप्त करने वाली ये हस्ती कौन है और उन्हें इन कोच की तस्वीर दिखाई गई थी। उन्होंने इन कोच को पहचान लिया और जवाब दे दिया रमाकांत आचरेकर। उनसे एक और सवाल किया गया कि इंसुलिन शरीर के किस भाग में संश्लेषित होता है। इसका जवाब उन्होंने सही दिया। मुस्तफ़ा से पूछा गया कि फरवरी 2019 में पीयूष गोयल ने और जुलाई 2019 में निर्मला सीतारमण ने संसद में क्या पेश किया था। इसका आसान सा जवाब था जो मुस्तफ़ा ने दे दिया, जो कि था बजट। मुस्तफ़ा से अगला सवाल करा गया कि इनमें से कौन सा शहर दो महादेश एशिया और यूरोप में स्थित है। इसका उन्होंने सही जवाब दिया जो कि है इस्तांबुल। मुस्तफ़ा से सवाल किया गया कि दिल्ली के राष्ट्रीय गांधी संग्रहालय कहाँ पर स्थित है। मुस्तफ़ा को इस सवाल का जवाब नहीं पता था जो कि राजघाट है। इसके बाद उन्होंने इस खेल से क्विट कर लिया। मुस्तफ़ा अस्सी हजार रुपए जीतने में कामयाब रहे। मुस्तफ़ा ने बताया कि लंग के कैंसर की वजह से उनके पिता का निधन हो चुका है, जिसके बाद वो परिवार का खर्चा चला रहे हैं। मुस्तफ़ा की दुकान मुंबई के मशहूर चोर बाजार में है और उनके पिता भी यही दुकान चलाते थे। अमिताभ के लिए शो थोड़ा सा शॉकिंग रहा क्योंकि एक कॉन्टेस्टेंट ने अपनी शिकायतों की लिस्ट पकड़ा दी और एक ने अमिताभ को थोड़ा सा नाराज कर दिया।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.